Welcome back students, Hindi में आज आपका topic है छोटे उ की मात्रा वाले शब्द ठीके बेटा, आज आपको कैसे सब्द पढ़ने है हिंदी में? आज आपको छोटे उ की मात्रा वाले शब्द पढ़ने हैं ठीके छोटे उ की मात्रा कैसे लगती बेटा? इस तरीके से ठीके तो चलिए बहुम लिखते हैं सबसे पहले हम लिखेंगे छोटे उ की मात्रा में छोटा आ, ना न पे छोटे उ की मात्रा फिर ज ये क्या होगिया मेरता? आ न पे छोटे उ की मात्रा नो ज खाले अनुज ठीक है क्या हो गया यह दिखिया आपे कोई मात्रा नहीं है नपे छोटेओं की मात्रा है फिर ज़ खाली है क्या हो गया अनुज इसके बाद है मा धधपे छोटेओं की मात्रा क्या हो गया मध्रू क्या हो गया मध्रू मा खाली धपे छोटेओं की मात्रा तो मध्रू इसके बाद होगा गर गर पे छोटे हो की मात्रा गुद लपेया की मात्रा लाब खाली क्या हो गया ये गुलाब क्या हो गया गुलाब इसके बाद हो गया छोटा सापे छोटे हो की मात्रा सो नबया की मात्रा ना रखाली सुनार ठीक है क्या हो गया ये सुनार उसके बाद क्या है गपे छोटेउ की मात्रा गू रखाली हल क्या हो गया ये गुड़ हल गपे छोटेउ की मात्रा गू रखाली हा खाली लखाली क्या हो के यह? गोड़हल, ठीके? ये क्या है विट आपके? छोटे ूं की मात्रा वाले शब्त है, ठीके? चलिए एक बाएश को आँ फिर से पढ़ते हैं अखाली, नपे छोटे उं की मात्रा नू जऌखाली, अनू जब मखाली धपे छोटेओं की मात्रा धू मध्रू उसके बाद क्या है गपे छोटेओं की मात्रा गू लपया की मात्रा लाब खाली गुलाब सपे छोटेओं की मात्रा सो लपया की मात्रा ना रखाली सो नार गपे छोटे उंकी मात्रा गुर खाली हखाली लखाली गुरहल ठीके ये क्या है मेटा आपकी हिंदी में आपका हिंदी में जो टापिक था छोटे उंकी मात्रा वाले शब्द ये ऐसे समने मेटा जिनमें हम छोटे उंकी मात्रा का प्रयोग करते हैं ठीके तो ये आप क्या कर आप इसको हिंदी की कौंपी में ऐसे ही बढ़ें बढ़ें रिखेंगे और यह जो मात्रा है इसको इस पर विसेज ध्यान लेंगे ठीक है तो आज के लिए हिंदी में इतना ही इसके बात मिलेंगे आपसे नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में